नमस्कार दोस्तों, इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कल यानी कि 19 जून 2023 से कुछ चेंजेस होने जा रहे हैं, तो इसके बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके बारे में पूरा हम लोग डिटेल में आगे वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस स्क्रीनशॉट में जो लिखा है इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है discontinuation of credit on sale of T one holdings, ठीक है, और ये कब से लागू है, 19 जून 2023 से। तो इस यहाँ पर ये लिखा है starting Monday 19 June 2023 as per the NSE circular, जो NSE का सर्कुलर है उसके अनुसार अब क्या होगा कि proceeds of selling T one holdings, अगर टी वन holdings को आप बेचते हैं, उनको सेल करते हैं, तो इसको इन्होंने ब्रैकेट में टी वन होल्डिंग को कैसे डिस्क्राइब किया है, स्टॉक्स बॉट टुडे, यानी कि स्टॉक्स आपने आज खरीदे, that are sold the next day, अगले दिन आप इसको बेचते हैं, और बिफोर रिसीविंग डिलीवरी, या फिर आपके डीमैट अकाउंट में आने से पहले ही इसको आप सेल कर देते हैं, तो ये टी वन holdings कहलाएंगी। Will not be displayed on kite, तो ये काइट पर डिस्प्ले ही नहीं होगा। अब कैसे डिस्प्ले होगा, क्या डिस्प्ले होगा, इसके बारे में तो कोई जानकारी हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो इसको आप करिएगा या मैं करूँगा, जैसा होगा मैं आपके साथ में इसको शेयर करूँगा। And you will not be able to use the proceeds of further trades on the same day, ठीक। अब इसको थोड़ा सा एक एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं कि अभी तक क्या होता था और अब क्या होगा इस केस में, यानी कि buy today sell tomorrow BTST इसको बोलते हैं, या नॉर्मल तरीके से भी देखा जाए तो कई बार क्या होता है, हम आज की तारीख में स्टॉक खरीद लेते हैं और उसको चाहते हैं कि हम अगले दिन उसको सेल कर दें। तो सेल करने पर क्या होता था और अब क्या चेंजेस हो जाएंगे कल से क्या है, तो नेक्स्ट स्क्रीनशॉट देखिए। यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया गया है। तो इस एग्जाम्पल में इन्होंने बताया है कि मान लीजिए मंडे को, जो कि trading डे है, ठीक है, मिस्टर ए कोई व्यक्ति हैं, मिस्टर ए, जिन्होंने परचेज़ किया रिलायंस का शेयर दस हज़ार रुपये का उन्होंने परचेज़ कर लिया, ठीक। ऑन ट्यूसडे टी वन फ़ायदा हो रहा है, या मान लीजिए उतने ही अमाउंट का यहाँ पर समझाया गया है, उतना ही अमाउंट का ये बेचते हैं, तो next day on Tuesday, Tuesday को क्या हो जाएगा, टी वन डे हो जाएगा, यानी कि trading डे और एक डे और उसमें इंक्लूड हो गया, तो T one day. Mister A, जो मिस्टर ए हैं, उन्होंने sold the shares of the same amount, और इसी दस हज़ार रुपये का जो भी स्टॉक था, जितना भी उनके पास में था, वो सब उन्होंने सेल कर दिया। अर्लियर अभी तक क्या होता था, 80% ऑफ टेन थाउजेंड यानी कि आठ हज़ार रुपये इस केस में would have been released for him to immediately place other trade buy back the same stock after selling the T one holdings, ठीक है। तो अभी तक क्या होता था कि 80% जो अमाउंट है वो आपके लिए रिलीज़ कर दिया जाता था, जिससे कि आप उस स्टॉक को या अदर स्टॉक्स को आप खरीद सकते थे तुरंत का तुरंत। लेकिन अब क्या होगा, due to the new changes, अब नए चेंजेस में क्या हो रहा है देखिए, funds will not be released on Tuesday, यानी कि मंडे को आपने ख़रीदा और ट्यूसडे को आपने पूरा का पूरा वो दस हज़ार का स्टॉक जो आपने ख़रीदा था उसको बेच दिया, तो क्या होगा, फंड नहीं रिलीज़ होंगे, not be release on Tuesday. Instead उसकी जगह पे क्या होगा, hundred percent of the fund क्या होगा, दस हज़ार जो कि इस केस में है, will be released on Wednesday. ठीक है, तो ट्यूसडे को स्टॉक्स तो आपने सेल कर दिए, तो अभी क्या होगा, अगर आप इसको नहीं जानते रहेंगे तो मान लीजिए कि मंडे को आपने कल ख़रीदा और ट्यूसडे को आप बेचने गए और बेचने के बाद आप कहेंगे लो कुछ फंड ही नहीं आया, तो आप उसको खोजते रह जाएंगे भाई क्या हुआ। ठीक है, तो समझ में कुछ नहीं आएगा। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि मंडे को ख़रीदा ख़रीदा आपने और इसको आप ट्यूसडे को बेच रहे हैं, तो जो एट्टी परसेंट आता था वो भी नहीं आएगा, अब पूरा जो अमाउंट है वो नेक्स्ट डे आएगा। तो इसको दिन के हिसाब से आप देख लीजिएगा कि अगर आप फ्राइडे को बाई करते हैं तो फिर जाकर के सैटरडे और संडे आपका वर्किंग डे नहीं होता है, तो उस हिसाब से ये आप इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा कि कब आपको पूरा फंड मिलेगा जिसको कि आप नेक्स्ट स्टॉक को ख़रीदने के लिए या trading करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो एक छोटा सा update था जिसको इस वीडियो के माध्यम से मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।